नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel DINESH TYC पर। और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप किस प्रकार से अपने computer या laptop में किसी भी फोल्डर को हाइड कैसे कर सकते हैं, साथ ही उन फोल्डर में सेव वीडियो और ऐप्स और कुछ भी फ़ोटोज़ वगैरह सबको हाइड कैसे कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हम अपने laptop स्क्रीन पर और देखते हैं कि किसी भी फोल्डर को हाइड कैसे किया जाता है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक फ़ोल्डर क्रिएट कर लेना है। जैसे मैंने ये फोल्डर क्रिएट कर रखा है, इसमें हमारी कुछ जो है फ़ोटोज़ वगैरह डली हुई हैं। इसी प्रकार से आपको एक फ़ोल्डर क्रिएट करना है और जैसे ही आप फोल्डर क्रिएट करते हैं तो आपको इसकी लोकेशन के बारे में पता होना चाहिए। जैसे कि मैंने जो है ये डेस्कटॉप में बनाया है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि दिनेश नाम से जो फोल्डर बना हुआ है डेस्कटॉप में। तो इसी प्रकार से आपको उसकी लोकेशन के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए, जैसे कि आप कहाँ बना रहे हैं, सी ड्राइव में, ई ड्राइव में, डी ड्राइव में या एफ में, आप जहाँ भी बना रहे हों आपको उसकी लोकेशन के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि इसकी अभी आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो हमने एक फ़ोल्डर क्रिएट कर लिया है, अब हम इसको हाइड करने वाले हैं। तो आपको हाइड करने के लिए इस पर क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ एक प्रॉपर्टी नाम से ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर जाना है। जैसे ही आप इस पर जाएंगे तो आपको यहाँ हिडन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ ओके करेंगे और एक और विंडो आपके सामने ओपन होगी और यहाँ पर आपको ओके करना है। जैसे ही आप इसको ओके करेंगे तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि स्क्रीन से दिनेश नाम का फोल्डर जो है वो हट चुका है और ये फोल्डर जो है गायब हो चुका है और आपके computer स्क्रीन से जो है हाइड हो चुका है। अब इस फोल्डर को देखने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने यहाँ दिस पीसी पर जाना है और जहाँ जिस लोकेशन पर आपने फोल्डर बनाया था, क्रिएट किया था, आपको उसी लोकेशन पर जाना है। तो हमने डेस्कटॉप पर बनाया था तो हम डेस्कटॉप पर आ जाते हैं। जैसे ही आप यहाँ डेस्कटॉप पर आएंगे और देखेंगे तो आपको यहाँ वो फोल्डर नहीं दिखाई देगा। तो यहाँ वो फोल्डर देखने दिखाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ ऊपर चार ऑप्शन दिए गए हैं, फाइल, होम, शेयर और व्यू। तो यहाँ पर आपको व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि यहाँ हाई हिडन आइटम्स नाम से जो है एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ आपको इस पर क्लिक कर देना है।
इससे क्या होगा कि जितने भी आपके फोल्डर हिडन होंगे वो आपको यहाँ दिख जाएंगे। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि ये फोल्डर जो है DINESH नाम से आपको दिखाई दे रहा होगा और यहाँ जाकर आप इसको सारे फ़ोटोज़ वीडियो आप अपनी आसानी से बहुत ही देख सकते हैं। साथ ही अगर आप चाहते हैं तो इसको जो है वापस तरीके से उसी तरीके से जो है हाइड कर सकते हैं। यहाँ व्यू पे जाके और यहाँ डेस्कटॉप पे जाएंगे और अपने फोल्डर को फिर से आप चाहें तो यहाँ ये टिक हटाकर हाइड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने computer या laptop में किसी भी फोल्डर को बहुत ही आसानी से हाइड कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।